नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पश्चिम बंगाल में रामनवमी के दिन हुई हिंसा के बाद से ऐसे मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। हावड़ा और उत्तरी दिनाजपुर में हुई हिंसा के बाद आज हुगली में हिंसा का मामला सामने आया है। हुगली में रामनवमी थीम पर आयोजित शोभा यात्रा के दौरान जमकर हिंसा हुई है। यह शोभा यात्रा बीजेपी की ओर से आयोजित की गई थी। शोभा यात्रा के दौरान दो गुट आपस में भिड़ गए। पथराव के दौरान बीजेपी के एक विधायक घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हुगली के रिशरा में शोभा यात्रा के दौरान जमकर पथराव हुआ। पथराव से बचने के लिए कुछ लोगों को सुरक्षित स्थानों की तलाश में दौड़ते भी देखा गया। साथ ही इस दौरान आगजनी की भी घटना हुई। हिंसा में बीजेपी विधायक विमन घोष भी घायल हो गए हैं, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। रिशरा के हिंसा प्रभावित इलाकों में धारा 144 लगा दी गई है। साथ ही इलाके में अगले 24 घंटे के लिए इंटरनेट सेवाएं भी बंद कर दी गई है। शोभा यात्रा में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दिलीप घोष भी शामिल हुए थे। पुलिस सूत्रों के मुताबिक शोभा यात्रा में डीजे के साथ तेज आवाज में संगीत बजाया गया और मस्जिद के सामने तलवारें लहराई गई। सूत्रों ने कहा कि शोभा यात्रा तय समय से देरी से शुरू हुई थी। साथ ही पुलिस सूत्रों ने बताया कि हिंसा उस वक्त शुरू हुई जब इलाके में मस्जिद को निशाना बनाने की अफवाह फैली।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।